गुड मॉर्निंग मैं डियर एस्टेंट्स मैं इम इज रहमान वेलकम टू लातेहर एजुकेशन डिपार्टमेंट लातेहर जारखन आज मैं आप लोग को बहुत ही अच्छा टॉपिक लिए कराया हूँ जो क्लास नाइंत का है आप यहां देख सकते हैं यह मैंने लिखा है क इसकोल अपग्रेडर हाइश्कूल बनहर्णदी में कर रहत हूँ और आज मैं बीहाइब जो किताब कहना में बीहाइब जो जसी आटी में चलती है ठीक है इसके माध्यम से मैं आपको एक बहतरिन पॉम पॉम फस्ट पढ़ाने वाला हूँ इस नेम इस दा रोड नोट टेक इन इट वाज पब्लिजड इन 1916 ये 1916 में माउंटेन इंटरभल नाम का एक अमेरिकन मैगजिन है इसमें ये छपा था ठीक है आप इसको एक दो नम्मर कोशन के लिए पूछ सकते हैं नाव पोएट के बारे में बात करते हैं ही वाज बॉर्न ओन 26 मार्च 1874 संथ फ्रांसिस्को कलिफोर्निया इट इस सचोटेड इन उनाटे एस्ट अमरीका आया ये कुछ और इसके बारे में जानते हैं जो मैं पोएट पडाने वाला हूं दरोट नोट टेकें ये मेरा सबसे फेवरेट पोएम में से एक है वन अप म बेस्ट फेवरेट इनों पोउम्स इन माई लाइफ मेरे जिवन में भी बहुत बलाओ इनोंने किया है इसको मैं पढ़ने के बाद टोटल इस्टेंजा फोर है अभी मैं सिर्प आज में आचे क्लास में फर्स्ट इस्टेंजा डिसकस करूंगा और उसके बाद नेक्स डे क् इसक के बारे मैं बैसिक जानकारी देने से पहले आ यह मैं आपको बताता हूं मैं जिस बुक' से पढ़ा रहा हूं अप्य देखेंगे। अच्छे, my dear students, ये बूक है, बी हाइब, ठीक है ना, ये आपका बी हाइब है, जिसमें आपको दिख रहा है, ये हमारे टेक्सबूक in English for class 9th है, जे सी आर्टीज हरकन सरका के लिए, और ये हम जो टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं, ध्यान दीजेगा, ये हमारा the road not taken, ठीक है, तो ये मैं आज एस्टेंजा वन डिसकस करूँगा, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लाजबाब, ये पोम है, आप पढ़ेंगे, ता आपका दिल खुस हो जाएगा, आईए हम आपको पोम फश्ट पढ़ाते हैं, मैं एस्टेंजा बाइस्टेंजा डिसकस करूँगा, और इसको ध्यान सेंगे, एस्टेंजा इजे इटेलियन वर्ड, इट मिस स्टोपिंग बलेस, एस्टेंजा एक इटेलियन वर्ड है, इसका मतलब होता उमीद करते हैं, अब देखिए, इस पोम पढ़ने से पहले, मैं जस्ट आप लोग को एक छोटा सा दो तीन लाइन का मैसेज देना चाहता हूँ, अब ध्यान समझेंगे, इसी में आपका पूरा पोम का मजा है, ठीक है, सोरी, पोम क्या क्या आता है, कि जीवन में, मतलब प पोएट जो है, किसी जंगल में जाके खड़ा हो जाते हैं, ठीक है, इस तरह से मान लिजे, ये जो है, रास्ता है, दो रास्ते चले जाते हैं, ठीक है, एक यहाँ A है, ये B है, यहाँ पोएट क्या है, खड़े हैं, ठीक है, ध्यान दिजेगा, यहाँ पोएट खड़े हैं अब उनको ए रास्ता सही है या भी रास्ता है ये पता नहीं चलता है ठीक है तो इसी को उत्ताद जो है हम इस पोव्म को पढ़ाएंगे तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जब आपके जिन्दगी में भी कभी भी दो सेचुशन होता है है ठीक है क्या बनूद्र वन्ट इंगिन्यर बनूव एडवोकेट बनूद इसी बनूद ऐस्पी बनूद भनू जो भी आपको बनना आ लेकिन आप एक्टॉलिम डिसिजन ले लेते हैं और दो चार साल के बाद क्या करते हैं उस डिसिजन पर फिर से हम को अब हम बनेंगे कर पाते हैं तो पोईट इस मतलब पॉम के माध्यम से यह हमें स्ट्रों मैसेज देना चाहते हैं कि जीवन में कुछ भी हो अगर हमने एक बार रास्ता चून लिया है तो उसको वी सुट नेवर लुक बैक हम लोगो कभी भी पीछे मुड़ कर नहीं देखना चाहिए मान लिज काम कंप्लीट नहीं होता है अगर आप एक लाइन को छोड़ करके बदलेंगे बार बार ठीक है तो इसलिए यहां पर पोईट जो है और पोईट के माध्यम से अब पोईट के माध्यम से बताए गया है चलिए हम आपको पढ़ते हैं तब आपको और ज्यादे समाज में आया है ठीक है देखे क्या है एंड एंड शोरी आई कुड नोट ट्रेवल बोट एंड बी वन ट्रेवलर लॉंग यह आई स्टूट आइन लुक डाउन वन आज फार आज आई कूड तो वेर इट बेंट इन दा अंडर ग्रोथ यह फर्स्ट एस्टेंजा का मैं आपको सबसे पह होते हैं टीक है जारी याद रखेगा तो यहां पर मिनिंग क्या बोलते हैं कि मैं मतलब दो रास्ते अलग-अलग हो रहे थे लेकिन मतलब जंगल में येलो वूड में वूड कमने या पर जंगल होगा ठीक है ना फोरेस्ट होगा छोटा जंगल को वूड बोलते हैं और आइकोन है नरेटर है जो इस कहानी को कर रहा है यानि पोएट है रोबर्ट फ्रोस्ट है और रोबर्ट फ्रोस्ट करते हैं कि मैं दोनों रास्ते पर बोलते है ना गाव में कहा हूँ आती है सार में कि आप दोनों पर पैर नहीं रख सकते हैं तो मैं दो रास्ते पर कभी चल सकता हूं ठीक है, be one traveler, और single traveler होने कर ना तये, मैं कुछ देर तक वहाँ पर खड़ा रहा, मैं कुछ देर तक यहाँ देखें, यहाँ मैं कुछ देर तक खड़ा रहा, उसके बाद क्या हुआ, I look down और मैं यहाँ से देखते रहा इधर, ठीक है न, देखते रहा कहां तक मैं देख सकता था I'd far I'd, जितना दूर देख सकता था मैं, I could मैं देख सकता था To where it bent, to it मतलब यह रास्ता, जहां तक जाता था वहां जाती थी, वहां तक मैं देख सकता था ठीक है ना in the undergrowth आप देखेगा जंगल में जब आप चलने लगेगा तो इस तरह से जिग जग टैप का जो रास्ता होते हैं उसके बाद देखेगा कुछ देर के बाद जाड़ी दिखाए देर दूरी बाद उसके बाद आपको वह रास्ता बिलकुल दिखाए नहीं देता है तो यहाँ पर फर्स्ट एस्ट जामें यही इनका कहना है ठीक है अब देखे इसमें फिगर अप जो इसफिच यूज हुआ है इसमें figure विद्वी जो इसफिच यूज हुआ है maximum time आपको यह मेटाफर मिलेगा यह बहुत important है यह बच्चे मेटाफर रहाई है मेटाफर आपको फिलेका का एशित कर्दा है मेटाफर थोरा यह पहीं में डेबाद है मेटाफर को क चानी में उपर चलती है ठीक है लेकिन आप जानते होंगे है तो याद रखेगा आपके पूरे जीवन को बदल देगार इस पोव्म को समझने में 100% it helps you to understand better you know, देखे, in the poem the road not taken symbolizes our life, यह हमारे जिन्दगी को क्या करता है, symbolize करता है, refer करता है, denote करता है, the port says that the path that we don't choose, रास्ता जिसको हम select नहीं करते हैं, जिसको हम choose नहीं करते हैं in our life, हमारे जिवन में is the road not taken जो road not taken है, road not taken मने, वह रास्ता हम लोग select नहीं करते हैं, उसके बारे यह बात करते हैं, he describes he मने क्या, poet, that means Robert Prost describes his feelings वो अपने feelings को, emotion को describe करते हैं, about that choice, उस choice के बारे में, that he had left in the past जो उन्होंने past में छोड़ दिया था the path which we have chosen, decide our future यह बहुत important है, जिवन में हम वही बनते हैं जो हम बहुत साल पहले decide करते हैं, और हमारा वो destination बन जाता है, हमारा तकदीर बन जाता है, तो यह पोँम अगर देखा जाए, first stage बहुत ही, मतलब ironically इसको यह बोला जाए, कि हमारे life को अगदम direct refer करता है कि रास्ता याद रखिएगा हमेशों समझ के select करना चाहिए और जब select कर लेते हैं, तो पच्टाना नहीं चाहिए हमेशा आगे, छोटा जब बुरूक होता है, नदी की तरह बिल्कुल आगे बढ़ते रहना चाहिए ups and downs is everywhere, up and down हमेशा होते हैं, जिवन और वो भी क्या होगा, मैसेज बताया जाएगा ठीक है, तो कि ये पूम जो है, next day हम क्लास आपको, कि जो next आपका एस्टेंजा है, second, third, fourth आप कहीं जाईएगा नहीं, kindly watch this channel, हमारा लातेहर का education department का channel है, इसमें हमारे DC साब के initiative से बहुत अच्छा काम हो रहा है, और मुझे खुसी है कि हम लोग वीडियो बना रहे हैं, बचे follow भी कर रहे हैं, बहुत गर्जी और बहुत टीचर जो है इसको मनदब share भी कर रहे हैं, और यह हमारे लातेहर जी लग लिए बहुत अच्छा सिम्बोल है thank you very much, have a great day I hope you are doing well आप अच्छा कर रहे होंगे, अच्छा और कीजे, best कीजे, good or better से sufficient नहीं है हमें best चाहिए, thank you very much again